अवैध बालू खनन में बांध का चट्टान गिरने से एक युवक की मौत, पहले भी कई मौत हो चुकी। पुलिस प्रशासन इसे रोकने में विफल, लोगों में रोष। भागलपुर जिला के जगदीशपुर थाना क्षेत्र में लगातार अवैध बालू का खनन कई जगह से जारी है, जहां कई प्रतिबंधित घाटों से बालू की धुलाई की जाती है। पुलिस प्रशासन इसे रोकने में विफल साबित हो रही है। इसे लेकर लोगों में रोष है। गांव वालों का आरोप है कि पुलिस समय पर नहीं आती है, जिससे बालू माफिया अपना फायदा उठाते हैं। आज अहले सुबह पुरैनी टोला सोनूचक पंचायत में अवैध बालू खुदाई के क्रम में एक व्यक्ति की जान चली गई। वह व्यक्ति बांध से बालू की खुदाई कर रहा था, इसी में बांध से मिट्टी धंस गई और मौके पर ही उसकी मौत हो गई। विगत दिनों में भी अवैध बालू ट्रैक्टर से ला रहे सैदपुर घाट से चालक सह मालिक का ट्रैक्टर के इंजन से दबने से मौत हो गई थी। इसके अलावा कई लोगों की मौत वहां पर हुई है। गांव वालों का आरोप है कि प्रशासन बेखबर है। आरोप तो यह भी लगाया जा रहा है कि पुलिस प्रशासन की मिलीभगत से बालू माफिया बालू खनन करते हैं। मृतक व्यक्ति की पहचान जागेश्वर मंडल के 18 वर्षीय पुत्र अमर कुमार खरौनी महमदपुर के रूप में हुई है। घटना के बाबत मृतक के परिजनों ने बताया कि वह बालू निकाल रहा था, इसी क्रम में धंसना गिर गया और उसे जब तक कुछ समझ में आता तब तक उसकी जान चली गई। आपको बताते चलें कि जगदीशपुर क्षेत्र में कई जगह बालू का अवैध खनन होता है। यह घटना करीब आज अहले सुबह चार बजे की बताई जा रही है। मौके पर घटना के तुरंत बाद अवैध बालू खनन करने वाले ट्रैक्टर लेकर भाग निकले। ग्रामीण द्वारा थाना को सूचना देने पर करीब दो घंटे बाद पुलिस पहुंची। पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भागलपुर भेज दिया। मृतक के परिजन के बयान पर केस दर्ज किया जाएगा। update media के लिए भागलपुर से अतीश दीपंकर की रिपोर्ट।